स्वागत है दोस्तों एक बाद फिर से आपके अपने चैनल बास्चाक प्रॉपर्टीज पे तो दोस्तों आज जो मैं आपको लोकेशन और घर दिखाने जा रहा हूं पिलकुल एक अलगी चीज आपको मिलने वाली है वह शौट मैं कहूं तो हमीशे एक चीज हमने देखी है क कि हम हमीशा प्रेमियुम घर लेना चाहते हैं लेकिन प्रेमियुम घर के लिए बजट भी हगी चाहिए होता है लेकिन आज जो आपको चीज देने जा रहा हूं सुपर लगश्री आपको प्रीण वहां पर काम करती है और जब आज मैं आपको घर दिखाने जा रहा हूं यहां पर आपको स्काय विला, स्काय गाडन, स्काय वॉक एक सो पंतालिस फीट की हाइट के ऊपर आपको ओपन थेटर मिलने वाला और इसके इलावा अगर मैं इस से एरिया की बात करो तो आराउंड आपका जो है दो एकड़ का थीम पाक आपको यहां पर मिलने वाला जिसके अंदर आपको बहुत सारे ऐसे फाउंटेंज आपको मिल जाएंगे अगें यहां पर आपको गजीबो, जोगिंग ट्रैक, प्ले एरिया जहां पर क्रिकेट, पिछ, बास्केट बॉल, बैडमिंटन कोट इसके इलावा, आपका जो होगा चृंडर प्ले एरिया, जिमनेजियम, और प्लस क्लब हाउस वाली फैसिल्टीस वो थी वो आपको बहुन यहां पर मिलने वाली इयों दोस्तों अगर हम सब क्लब हाउस की बात करें तो आपका फुली एसी क्लब हाउस आपको मिलने वाला जहां पर एक स्विविंग पूल फूल साइस का आपको मिल जाएगा जो की छत पे होगा इसके इलावा डे केर सेंटर जिम जिमनेजियम कार चार्जिंग पॉइंट योगा मेडिटेशन लाइब्रेरी हर चीज़ आपको यहां पर मिल जाएगी तो दोस्तों अब बिल्कुल सिदा पहुंचते हैं अपने घर के पास जहां से शुरू किया था फिर वहीं से कहानी शुरू करते हैं अपने घर की दोस्तों घर में जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि घर जब हम लेते हैं तो एक सबसे बड़ी चीज़ होती है लोकेशन तो यहाँ पर आपकी जो लोकेशन है बिल्कुल हाईवे के साथ रहेगी चंडीगड हाईवे के ऊपर आपको घर यहाँ पर मिलने वाला है प्रोपर साथ एकड़ की सोसाइटी आपको मिल जाएगे जहाँ पर फौन्टेंज गाडन क्लब हाउस हर चीज़ आपको मिलने वा हैंगी 1600-1800 स्केर फिट और इसके लावा डूपलेक्स स्काय विलाज आपको मिल जाएंगे जो की राउंड 3600 स्केर फिट के अंदर आपको एरिया मिलने वाला है तो एक प्रीमियम सेग्मेंट और एक अच्छे बजट के अंदर वह आपको दोनों चीज़े यहाँ पर मिलन अजटे कर देंगा तो जैसे हम उपन करते हैं तो हमारे सामने आता है एक प्रीमियम सेग्मेंट डू साइड ओपन घर जो की 1200 के अंदर ऑर जैसे हम अंदर आते तो हमारा डॉइंग एरिया मारा वेलकondere करता है कज तरीके के साथ तो यह खूब सूरत ही होती जब हमें अपन जाएगा तो एंटे करते ही हमारे पास जो स्पेस आ जाती है आपके सामने और आपको बता दू यहाँ पर टू बेड्रूम हॉल किचन भी आपका शुरू होता वह भी 1370 स्केर फिट के साथ शुरू होता तो आपके पास जो साइज है वह काफी बड़े-बड़े और सिर्फ आ आपको एज़ नहीं होगा लेकिन उसके अंदर आपको कंसी लेंगे प्रेंट सीलिंग के अंदर एक अच्छी लुक आपको मिलने वाली है इंटर्न या आउटर डोर जितने भी रहेंगे आपके वह सारे 8 फिट की हाइट के रहने वाले हैं और स्पेस आपको यहाँ पर मिल रही है 6 फिट की मिलेगी और 6 फिट से लेके 38 फिट तक चले जाएगी मतिकी आपकी जो चड़ाई यह वो 6 फिट की रहेगी उसके इलाव 38 फिट लंबी होगी तो काफी अच्छा खासा साइज हमें यहाँ पर मिल जाता है और दोनों तरफ खिड़की है आपकी यहाँ पर भी और यहाँ पर भी यह मैं आगे से दिखाता हूं आपको तो चले दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने फर्स या फिर फिर गैस्ट बैडूम की तरफ तो ठीक यहाँ पर आपको आपका जो है गैस्ट पेडूम मिल जाएगा जो की 14 फिट भाई 11 फिट का आपको मिलने वा टीबल लगाएंगे यहां फिर बॉलमांट कुछ भी करेंगे तो इसली हो जाएगा बिना फिकर के आपका यह जो बैडूम है आपको काफी अच्छी खुली-खुली फिलिंग यहाँ पर देने वाला है और हर बैडूम के अंदर आपको एक वाड्रो मिलने वाली है जो की सी मिलने वाली है और इस बैडूम के साथ भी आपको एक खिड़की मिलने वाले जो की काफी बड़े साइज के अंतर होने वाली है आप उपर नताद लाएं बिल्कुल आराउंड आट फिट से जादा आपको मिल जाएगी और टफन के साथ यूपीवीसी आपको डोर यहां पर लेवल की है लेकिन एक अच्छे बजट के साथ आपको मिल जाती है आप अंदर की तरफ जैसे देखते हैं आपको समझ आएगे कि यहां पर फ्लोरिंग से लेके सीलिंग की हाइट तक आपको जो टाइल है बड़े एक अच्छे लुक्स के साथ आपको मिलने वाली है और इस आपको टाइं वालिए ठीक यहां पर आपको जो है प्रॉपर विटेंग को मिल जाएंगे जो की कोलर के तरफ से होंगी तो अदो तो ठीक जब यहां से हम बार की तरफ आते हैं तो यहां पर का उद्ट रेंगे और अब अब दौएंग गेरिया के साथ आपका जो है यहां पर किछन वह मिलने वाला है तो किछन आपकी Two साइट रहने वाली है जहां पर एक तरफ आपकी कुकिंग रहेगी और दूसरी तरफ आपकी चॉपिंग और प्लस वाशिंग दोनों चीज़े आपकी हो जाएंगी और पूची पूरी किचन जो रहेगी डबल लैमिनेशन रहेगी आपकी और इसके इलावा हैतिक की तरफ से आपको ये चै आपको मिलेगा बिल्कुल ताइक कि आपको किचन में कहीं भी प्रॉब्लम ना आए और एक अच्छा साइज जैसे कहते साड़े दस भाई साड़े साथ वह आपको यहां पर मिल जाता है बिल्कुल किचन की ऊपर आप देखेंगे तो ठीक यहां पर आपका जो है यूटेंस कि दोनों ऑप्षण से अगर आपको इस तरह को चाहिए तो वह इसाथ अब जबने वाले हैं तो यहां पर आपको किच्छन यहां पर बनाकर देंगे कुछिक हर किसे की अलग चॉइस होती तो वह यहां पर हमारे पास अवेलेबल हैं यह चीज़ी तो दोस्तों जैसे मैं इ के लिए कि बाभी की यहां पर एक सकते हैं इसके इलावा बहार वौश्प म disease आपने यहां नीचे एड़ लेकर यह से लेकर यहां तक यह च्छी वराउंd 81 वे हएंगे तो काफ यहां जाका पर नयाए तो कहलेगा हुश स्वासिक तो इतना अच्छा साइज जब हमें बालकोनी का मिलता है तो इसली यहां पर चेर्ज रखो यहां फिर अपने चार पाई रखो पुरा मज़ा आता है इसी जगह पर क्योंकि वेंटिलेशन जो अपने घर के अंदर बनी रहती है लाइट पूरे दोनों तरफ से आपको आने बा जाती है ओपन प्ले अरिया मिल जाते है 145 फिट की हाइट पर तो बहुत सारी चीजें आपको यहां पर मिल जाती है आपके इस नए घर के अंतर तो दोस्तों के साथ ही थोड़ा साओर आगे बढ़ेंगे तो ठीक यहां पर हमारा आ जाता है common washroom और common washroom को भी बड़े अच् जो है washroom यहां पर मिलने वाला है अगेन cooler की तरफ से fittings आपको यहां पर मिल जाएंगी जो कि एक अच्छे way के साथ आपको यहां पर मिल जाती है कुछ चीज़े इतनी खुब सुरूत होती है कि अपनी तारिफ उनको बोलने की जूत नहीं पड़ती है अपने आप सब कुछ इसके इलावा जो design है वो भी काफी अच्छा याता है तो आपका जो bedroom है यहां पर साड़े 13,5-10 का size हमें यहां पर पूरा मिल जाता है जो की वाकि काफी अच्छी space है आप बैड लगाने के बाद इसमें काफी कुछ समझ सकते हैं एजिली आगर हमने जैसे आपके सामने यह यहां पर इजली अगर आप study table भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं तो जैसा आपका मन करें वो आप कर सकते हैं क्योंकि अपनी creativity बिल्कुल अलाग होती है चीक यहां पर आपकी वाड़ूब्स हैं जैसा हमने पहले देखा था आपके पास वाड़ूब्स थी वह आपकी sliding थी और यहां पर पल्ले वाली है तो जैसा आपको suitable लगता तो आप वैसा अपने लिए कर सकते हैं और अंदर भी आपको यहां पर पूरे मिलने वाले तो बेश्विकर आपको अपना समान रखे और जितना चाहते हैं आप उतना रखें आपको storage की कमी नहीं यहां पर होने वाली है और movement की कमी नहीं होने वाली है क्योंकि space आपके पास यहां पर बहुत अच्छी मिल जाएगी और आप देख सकते हैं यह पूरी wall जो है यह आपकी खिड़की है इसको मैं बहुत से भी दिखाता हूं आपको अच्छे से तो दोस्तों यह हमारी वो बालकुनी है जो मैंने आपको बताया था च्छे फिट बाई 31 फिट की है तो आपका घर जो है टू साइड ओपन है तो दोनों तरफ से आपको बालकुनी यहां पर पूरी मिलने वाली है अब वहां से यहां तक पूरा मज़ा करेंगे से बालकुनी आपके डाइनिंग टेबल के साथ भी आपको मिल जाएगी जो की आपको खिटकी मिलेगी और इसके इलावा आपका ड्राइंग एरिया तो हर तरफ से घर के अंदर आपको लाइट यहां पर पूरी मिलने वाली है तो बिलकुल एक बास्तु कंप्लीट एक अच सनलाइट का आना वेंटिलेशन होना वह बहुत काम हो चुका है तो यहां पर आपको वह सारी चीज़ें मिलती है तो वापिस अंदर की तरफ बढ़ते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं थोड़ा सा तो दोस्तों दो बैड्रूम हॉल के चाहां हम देख चुके हैं आपको जितनी भी फ्लोरिंग यहां पर मिलती है सारी की सारी के जारिय की तरफ से आपको मिल जाती है और ठीक यहां पर हमारे घर का जो है थर्ड बैड्रूम जो कि इसको मैं मास्टर बैड्रूम भी कहा सकता हूं अगेन आपका वैसे चौदा बाई ग्यारा का साइज राय आता है तो 14 भाई 11 के अंदर अगेन हमारे पास जो स्पेस है वो काफी अच्छी खासी हमें मिल जाती है तो अगेन हमारे पास एक स्टेडी टेबल थोड़ा सा अलग आ गया है जहां पर हमने छोटा सा एक लैंप रख है सिरफ आपको एक आई लिया देने के लिए क्योंकि शो फ्ल आपकी आइस में बिल्कुल स्ट्रेन नहीं पड़ेगा कि एक प्रॉपर डिस्टेंस जो यहां पर मेंटेन हो रहा है तो बे फिकर होकर आप इसको पूरा मजा ले सकते है और इसके साथ यहां पर खिड़की है सुबर सुबर उड़ते है आप जैसे कटन हटाएंगे तो इस बेड्रूम में भी आपको वाड्रोब्स पूरे मिलते हैं तो दोस्तों जैसा मैंने आपको पहले बताया था टू बेड्रूम हॉल किचन भी यहां पर 1370 स्केर फिट के अंदर है थ्री बेड्रूम के दो साइज हैं 1600 स्केर फिट 800 स्केर फिट और स्काई विला जिसे हम क अगें अटैच मिलने वाला आपको और यहां भी अगर आप वैनेटी की तरफ देखेंगे तो वाके बड़ी अलग वैनेटी आपको मिल जाएगी एक अच्छा कलर कॉंबिनेशन आपको टाइस का और हर चीज का यहां पर मिलने वाला है फ्लैट ऑल्मोस्ट वैनेटी आपक काफी अच्छा जो है डिजाइन आपको यहां पर मिल जाता है तो तक्रीबन साड़े साथ साथ फिटके आपको जो है वाश्रूम यहां पर मिल जाते हैं साड़े साथ भाई साड़े पांच के काफी अच्छा साइज आपको मैं कह सकता हूँ यह और दोस्तो यहाँ पर आपका जो है इस वाटो के साथ यहाँ फित रेसिंग ए है जहाँ पर आपके लिए जए है नियु पाराइज डिरसिंगर सब्सकेज। आपको घर यहां पर मिल जाता है इसके इलावा है वेनेटीज की जो बात है वह तो बाके काफी अलग है और बहुत सारी ऐसी बात है जो मैं आपको भी बता नहीं पाया क्योंकि टाइम की शॉटेज है बहुत सारी चीज़ें आप खुद आकर देखते हैं तो आपको समझाता ह कि यह जो हमने सोचा था उससे बहुत बढ़कर रही है तो दोस्तों अमीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी और अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक कीजिए दोस्तों का शेर कीजिए और अगर आप नए है चैनल पर तो चैनलों के सब्सक्काइब पर लिजए